प्रेम से बोलिए श्री सदगुरु महाराज की जय। श्री सदगुरु महाराज की जय। श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन बड़े भाग पाई सतसंगा। मंगल मूर्ति सतगुरु मिलव सर्वाधार, मंगल मंगल करना विनवो बारंबार। धन धन सदगुरु सुखदा महिमा कही न जाय, जो कुछ कहूँ तुम्हारी कृपा मोते कछु न बसै। समवेत समादरणीय सज्जन वृंद, माताओं एवं बहनों, आप लोग इंद्र रुख गांव में इस मुख होने के लिए यत्र तत्र से एकत्र हुए हैं। यह बड़ी प्रसन्नता की बात है। आप लोग बड़े ही नक्षत्र बली भाग्यशाली हैं जो यहाँ सत्संग श्रवण हेतु समवेत हुए हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है, बड़े भाग पाई सत्संगा, बिना ही प्रयास होई भव भंगा। रामचरितमानस उत्तरकांड। सत्संग के प्रति आप लोगों की अनुरक्ति और श्रद्धा भक्ति देखकर मन सुमन खिल उठता है, चित्त प्रसन्न हो जाता है और स्वभावतः धन्यवाद देने के लिए कुंठित मन भी उत्कंठित हो उठता है। वास्तव में जब ईश्वर की हेतु की अनुकंपा होती है तभी दुर्लभ सत्संग का स्वर्ण सुअवसर सुलभ हो पाता है। गोस्वामी जी के ही शब्दों में हम कह सकेंगे, जब द्रव्य ही दीन दयाल राघव साधु संगति पाइये, जे ही दरस परस सम गमादिक पाप राशि नशाइये। विनय पत्रिका। आज देश विदेश या गांव प्रदेश की तो बात ही क्या, घर घर में कलह कलेश छाया हुआ है। क्यों? सौमनस्य व सद्बुद्धि के कारण नहीं, नहीं, परस्पर वैमनस्य और दुर्बुद्धि के कारण। ऐसी विषम परिस्थिति में स्वाभाविक ही जिज्ञासा होती है, आपस के विचारों में सामंजस्य, दुर्बुद्धि का विनाश और सद विवेक का विकास कैसे हो।
इन बिंदुओं को दृष्टि में रखते हुए आध्यात्मिक विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश डालने के लिए ही यहाँ सत्संगानुष्ठान का आयोजन किया गया है। जैसे कुशल स्वर्णकार चांदी के मैल को क्रमशः धीरे धीरे धोते धोते बिल्कुल साफ कर देता है, वैसे ही यह सत्संग समस्त दुर्गुणों को दूर कर सद्गुणों से भरपूर कर देता है। जन जन के मन मैल को धोकर निर्मल बना देता है और परम प्रभु परमात्मा से जा मिलाता है, जिसके फलस्वरूप वह कभी भी दुख का मुख नहीं देखता। भव सिंधु को तरकर सुख सिंधु में अपना अचल अमर घर बना लेता है। संत कबीर साहब कहते हैं, कबीर कलह अरु कल्पना सत संगति से जाए, दुख वासु भागा फिरे सुख में रहे समाए। संत सुंदरदास जी के शब्दों में, जो कोई जाय मिले उनसु नर होत पवित्र लगे हरि रंगा, दोष कलंक सवय मिट जाई सो नीचहु जाई जो होत उतंगा। जो जल और मलिन महा अति गंग मिलियो हुई जात ही गंगा, सुंदर शुद्ध करे तत्काल जो है जग माही बड़ो सतसंगा। और भी, जो अनायास तरे भवसागर, जो सतसंगति में चली आवे, जो कनिहार न भेद करे कछु आई चढ़े तिही नाव चढ़ावे। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र मलेच्छ चंडाल ही पार लगावे, सुंदर बेर नहीं कुछ लागत पार नरदेह अभय पद पावे। जैसे जब कोई इंजन लौह लीक छोड़कर नीचे उतर जाता है, तब शत जन की तो बात ही क्या, सहस्र जन भी उसको संभाल कर सही राह पर नहीं ला सकते, किंतु एक क्रेन के द्वारा सरलता पूर्वक उसको अपने गंतव्य पथ पर लाकर खड़ा कर दिया जाता है। उसी तरह गिरे से गिरे पतित प्राणी को अन्य किसी भी उपाय से पावन नहीं किया जा सकता, सन्मार्ग पर लाया नहीं जा सकता। मात्र सत्संग ही एक आधार है जिसके द्वारा मानव मात्र का सुधार और उद्धार हो सकता है। इसीलिए संतजन सत्संग की महिमा गाते अगाते नहीं। बात भी अक्षरशः सत्य है।
फिर भी जैसे भेड़ चराने वाला अनपढ़ गरेड़ी हीरे की कीमत क्या जाने, उसका सही मोल तो कोई जौहरी ही बता सकता है। इसी भांति सत्संग का सत्यापन और मूल्यांकन संत जन के सिवा विषय वाटिका में विचरण करने वाले हम अज्ञ जन क्या जाने। रविकुल कमल दिवाकर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के अनन्य भक्त कविकुल पद्म प्रभाकर गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज रामचरितमानस में लिखते हैं, शठ सुधरई सतसंगति पाए, पारस परसी कुधातु सुहाए, वाल्मीकि नारद घट जोनी, निज निज मुखनी कही निज होनी। जल चर थल चर नभ चर नाना, जे जर चेतन जीव जहाना। मति की रति गति भूति भलाई, जब जेहि जतन जहां जेहि पाई। सो जानब सतसंग प्रभावो, लोकहु वेदन आन उपाओ। हम जरा विवेक विलोचन से अवलोकन कर देखें, जब सुबुद्धि, सुकीर्ति, सुगति, मुक्ति, विभूति और भलपन की प्राप्ति हो जाती है, तब फिर अप्राप्त क्या रह जाता है। वस्तुतः संतों की संगति से क्या चीज नहीं मिलती। अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष सभी चीजें हस्तामल कवत हो जाती है। दुर्लभ से दुर्लभ वस्तु सुलभ हो जाती है। क्यों? इसलिए कि सत्संग श्री रंग का निज अंग है। इसके संग से विषयों से असंग होता है, हरि का अभंग रंग लगता है और अंत में भवभंग हो जाता है। अतएव हम नित्य नियमित रूप से अंतर और बाह्य दोनों प्रकार के सत्संग अवश्य करें। हमारे प्रातः स्मरणीय परम पूज्य अनंत श्री विभूषित सदगुरु महाराज जी की प्रेरणा देने वाली यह पावन वाणी है। नित सत्संगति करो बनाए, अंतर बाहर द्वय विधि भाई, धर्म कथा बाहर सत्संगा, अंतर सत्संग ध्यान अभंगा। तथा सत्संग नित अरु ध्यान नित, रहिए करत संलग्न हो, व्यभिचार चोरी नशा हिंसा झूठ तजना चाहिए। साथ ही एक सर्वेश्वर पर अचल विश्वास तथा अपने अंतर में ही उनकी प्राप्ति की आश अवश्य रखनी चाहिए। परम प्रभु परमात्मा पर हमारी निश्चल व निश्चल आस्था रहेगी तो वे हमारी उभय लोकों की सुव्यवस्था करेंगे, यह सुनिश्चित है। महायोगेश्वर भगवान श्री कृष्ण का महावाक्य है, जो कि उन्होंने महाभारत के मैदान में महाबाहु से कहा था, योग क्षेमम वहाम्यहम, अर्थात भक्तों का योगक्षेम मैं करता हूँ। हाँ, एक बात और भी कह देना आवश्यक है, वह यह है कि संत मत में संत सदगुरु का स्थान सर्वोपरि है। उनके ही आदेश और उपदेश के परिवेश में अपने को रखकर हम भव क्लेश निशेष करने में सक्षम हो सकेंगे।
अतएव संत सदगुरु की अपरिहार्य आवश्यकता है। इन बातों के अतिरिक्त जागतिक जीवन यापन हेतु पवित्र जीविका के लिए भी संत मत प्रेरित करता है। इस संदर्भ में हमारे परम पूज्य गुरुदेव की पूतवाणी इस प्रकार है। कर्म योग और ध्यान योग गीता के अनुकूल करते जाना उत्तम है। न कर्म योग छोड़ो और न ध्यान योग। यही श्रेष्ठ विधि परमात्म प्राप्ति और मोक्ष प्राप्ति की तथा संसार के समयानुकूल निज कर्तव्यों के पालन करने की है। श्री गीता योग प्रकाश। अब अधिक समय आप लोगों का लेना नहीं चाहूंगा, क्योंकि बहुत से महानुभाव आप लोगों को समय देने के लिए समय की प्रतीक्षा कर रहे हैं। इस बार नव वर्ष का आरंभ मंगलवार से हुआ है। अतएव मंगलमय और मंगलकारी, मंगल रूप अमंगलहारी श्री सदगुरु देव जी से आप लोगों की मंगल कामना करता हूँ। ईस्वी सन 1984 का शेष है तथा 1985 का प्रवेश है। जगत आवागमन चक्र का सुविस्तृत परिवेश है। इस संस्कृति क्लेश को निशेष करने के लिए मनोयोग पूर्वक भवेश का भजन करना चाहिए। यही मंगल संदेश है। संतों तथा सदग्रंथों का कथन है, शुभस्य शीघ्रम, अर्थात शुभ कार्य को शीघ्र करना चाहिए। आजकल करके टाल टूल नहीं करना चाहिए, अन्यथा वह दिन भी दूर नहीं जबकि हमें दुर्दिन की इस अवस्था से गुजरना पड़े। इसके लिए कबीर साहब ने कहा है, आज कहे मैं काल भजूंगा, काल कहे फिर काल, आज काल के करत ही अवसर जासी चाल। आछे दिन पाछे गए, हरि से लिया न हेत, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। टाला टोली दिन गया, ब्याज बढ़नता जाए, ना हरि भजियो ना खत कटियो, काल पहुंचा है। श्री सदगुरु महाराज की जय।